गुद मॉनिंग गाइस कैसे हैं आप सब हेलो बढ़िया है आप लोग चलिए आज हम लोग इस वीडियो में एक नए टापिक पढ़ने जा रहे हैं ५। है कि बीडियो में कि ब Manson एक है ऑप लोग ओंते हैंले कि बारीम किस्व कोई से पहले इन्फमेशन दिया था by the combination of monomers with the elimination of small molecules such as water alcohol hydrogen chloride and so on यान कि बाइप्रोडक्त कुछ भी हो सकता है water भी हो सकता है alcohol भी हो सकता है HCL भी हो सकता है much more thing तो चलिए condensation polymer का एक example देखते हैं जो कि बहुत ही important and very famous example है nylon 666 यह nylon 666 क्या होता है guys nylon का एक variety होता है है और बहुत important question है यह और exam में जरूर and definitely पूछा जाता है नारन डबल 666 अब इसमें देखिए इसमें सबसे पहले तो आपको यह भी देखना है कि इसमें इसमें जो है एक तरफ hexamethylene diamond लिया हुआ है और दूसरे तरफ adipic acid लिया हुआ है यह hexamethylene diamond क्या होता है और adipic acid क्या होता है देखिए सबसे पहले नाम क्या है कहा हमने hexamethylene diamond तो दीखिए ज़र यहां पर छे करवन है छे करवन है इसलिए मैं hexamethylene diamond कहा और दो amine भी है इसलिए मैं उसको कह दिया hexamethylene diamond समझ में आगे काई साथ आप लोग को यह हुआ hexamethylene diamond अब उसके बाद कि नेक्स्ट जो डियक्टेंट है वह एडिपिक एसे एडिपिक एसे जो होता है वह डाय कार्बोग्जिलिक इसमें एक साथ दो कार्बोग्जिलिक फंक्शनल ग्रूप है तो इस और यह कार्बोग्जिलिक एसे अब देकि इसमें रियक्शन कैसा हो रहा है आपको यह समझाना समझना है तो very much important कि reaction कैसे हो है one more thing I want to say here आप लोगों को इससे पहले मैंने बताया है कि एक होता है homopolymer और एक होता है heteropolymer कुछ यहाद आ रहा है guys homopolymer और एक होता है co-polymer co-polymer कोई हम लोग कहते हैं heteropolymer तो homopolymer का मतलब क्या होता है जिसमें दोनों monomer यानि कि दोनों reactant से होते हैं उसका हम कहते हैं homopolymer और एक होता है co-polymer that is heteropolymer जिसमें दोनों reactant different होते हैं तो जरा आप ध्यान से देखिएगा आप जरा ध्यान से देखेंगे तो को समझ में आ जाएगा कि यहां पर दोनों reactant अलग अलग है एक है hexamethin डायमीन और एक एडिपिक एसिड यह दोनों reactant अलग अलग है इसलिए co-polymer example हुआ यानि कि यानि कि इसका example हुआ है heteropolymer example हो गया उसमें भी co-polymer कि में है कैने कि आप इसका example combustion polymer में हुआ शक्ते हैं और आप इसका example more में भी लिख सकते हैं आप रगिथाल каче में ही सपते हैं तो Чलिए गाई हम लोग देख थै कि reaction कैसे हो रहा है reaction कुछ समझने की कोशिचर ने इक्जिशन बहुत इंपोर्टन्ट है और बहुत हार्ट नहीं है बहुत इसी है तो चलिए आपके स्क्रीन पर ये रियक्षिन है और हम इसको समझने जा रहे हैं वगाइस तो चलिए देखते हैं इसमें क्या रिखा हुआ है सबसे पहले देखिए आप लोग है सबसे फैला आपके सामने यह χाइग्जामिद्लियं का अच्रॉक्चर दिया हुआ है तो है यह स्ट्रॉक्चर है उसमें देखिए यह हुआ NH2 का Hydrogen और देखे अब इसमें से क्या करना है हमको एक Hydrogen निकालना है H2 में से एक Hydrogen निकालना है एक Hydrogen निकाल लिया और यहाँ यह वाला OH है यह वाला OH निकाल लिया यह इसमें से OH निकाल लिया ठीक है तो यह क्या बना देगा एच्टू बना देगा तो एक एच्टू निकल गया similarly similarly अब देखते हैं दूसरा example इसमें भी एच्टू है यहां से एक hydrogen निकाल लिया और यहां पर ओच्ट निकाल लिया तो यहां से क्या निकल गया फिसे एक और हाइट एक एक और एच्टू निकल अब देखिए अब आपको सीखना क्या है यहां पर इस यहां देखिए यहां पर अगर एच्टू था पहले तो अब क्या बचागा यहां अगर NH2 था अब क्या बचा यहां पर NH बचा यहां पर कार्बोग्सिर्ट था COOH था अब CO बचा वह यहां पर CO लिखा हुआ है वैसे ही यहां पर CO बचा है इस तरीके से हमने लिख लिख लिया और साथ में N लगा दिया अगर N नहीं लगाएंगे तो कैसे पता चलेगा कि वह पॉलिमर है यस तो इस तरीके से हम लोगों ने यह कर दिया अब चलिए थोड़ा सा इसको और देखते हैं बढ़िया से देखिए इस तरीके से हम लोगों ने इस तरीकी से हम लोगों ने ये पॉलिमर कैसे बना है ये समझ लिया है फिर से देखिए यह है एग्जामेटलिन डायमिन यह है एडिपिक एसीड और इन दोनों के रियक्शन से ह2 निकल रहा है देखिए अब आपको ये भी ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ पर अगर पॉल भी N लिखा हुआ है ठीक है और यहां पर लाउस्ट में लिख सोचना है यहां लिख गलिए तो मैं बताना चाहूं 200 देखें जब यहां पर ध्यान दीचीए इस तरफ कॉबंग इन्य इस तरफ च्छे orang यहाँ पर और यहां पर देखिए सेकंड पर देखिए सेकंड पर पी आजाएगा कि यहां यहां टोटल चे क कर में कैसे यह सी ओ वाला यह लाइं च्छ 2 पर यह 5 यहे च्छ 2 यह से कहते हैंड है अब ऐसको समझने आगया वगा कि नालों प्रिया के बारे में पढ़ लिया अब लोग आके बढ़ते हैं पॉली क्लासिफिकेशन पॉलीमर बेस्ट ऑन दे मॉल्किल फोलसव इस अब लोगे पुरा समझ में आ गया होगा कि नालन डबल डेटिस कास्ट रिक्षिन कैसे होता है आप यह भी समझ में आ गया होगा कि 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 अब्रस पॉलिमर क्या होता है छली गाइज हम लोग क्लासिफिकेशन पॉलिमर बेस्ट ऑन अलग वीडियो में पड़ते हैं आज के लिए इतना ही इस किजिए, लाइक किजिए और सब्सक्राइब किजिए थैंक यू very much for watching this